आज बात होने जा रही है collision की। Collision वर्ड से लग रहा है कि टकराना, दो ऑब्जेक्ट का फिजिकली टकराना, टक्कर हो जाए तो उसको collision कहते हैं। ठीक है, अब collision कितने पर तरह का होता है जरा समझिएगा। नहीं, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, तो नहीं, अब हमको चलने दीजिए उसको, अभी इसमें आप आगे करने चलने दीजिए साथ साथ में। देखिए, collision में जरा प्रैक्टिकली समझें कि हमने दो बॉडी को ऐसे टक्कर मारा तो हो सकता है वो दोनों एक दूसरे से लड़ें और लड़के अलग हो जाएं, हो सकता है। क्यों अलग होंगी भाई? जैसे अगर हम इसको समझें, स्प्रिंग है हमारी उंगली, तो जैसे हम लड़े तो स्प्रिंग दबी, स्प्रिंग दबी तो क्या करेगी, एक रिस्टोरिंग फोर्स लग, लगाएगी और फिर अपनी पोजीशन में आने की कोशिश करेगी, तो ये एक दूसरे को धक्का मारेगी। तो ऐसा भी collision हो सकता है। ये हो सकता है कि हमने होली में किसी के ऊपर गोबर फेंका, फेंक के मारते ना लोग गोबर फेंक करके, नहीं <laughs> कुछ इलाकों में होता है वो ऐसी गंदगी, कुछ भी फेंक दो तो वो जाके उसके चिपक गया, ठीक है, तो ये भी collision हो सकता है। ठीक है, तो दो प्रकार के मेन collision होते हैं, एक होता है elastic collision और एक होता है इन elastic collision. ठीक है, एक और टाइप का होता है, उसके बारे में भी बात, बाद में बात करते हैं। देखिए, तो अगर हमसे कहा जाए भाई collision क्या होता है, तो आप कहेंगे दो बॉडीज का फिजिकली अगर दो बॉडी स्ट्राइक करती हैं ईच अदर, तो this phenomenon is known as a collision. There are two types of collision. First is elastic collision. Elastic collision नाम से लग रहा है elastic collision मतलब इलास्टिसिटी का कुछ लफड़ा है इसमें। तो elastic collision में क्या होता है, देखिए, एक बॉडी टकराई दूसरी बॉडी से और बाद में अलग हो गई, तो एक दूसरे के मोमेंटम टकराने के पहले और टकराने के बाद का मोमेंटम सेम रहता है। तो सबसे पहले तो इसमें क्या चीज़ रहे होती है, तो आप लिखेंगे मोमेंटम रिमेन्स कंजर्व्ड। मोमेंटम बोले तो लीनियर मोमेंटम। मोमेंटम की हम बात करें तो आप कहेंगे कौन सा मोमेंटम है, तो आप कहेंगे लीनियर मोमेंटम है। Linear momentum remains conserved, remains conserved मतलब टकराने के बाद और टकराने के पहले टोटल लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहता है। यानी जो भी linear momentum, linear momentum of the system, अगर लीनियर मोमेंटम कहें तो आप कहेंगे ऑफ the system किसका कंजर्व रहेगा, तो आप कहेंगे सिस्टम का रहेगा। सिस्टम बोले तो अगर दो पार्टिकल टकरा रहे हैं तो दोनों पार्टिकल मिलकर के एक सिस्टम बनाते हैं, उसका लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहता है। ठीक है, दूसरी बात, उनकी काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहती है। Kinetic energy of the system, kinetic energy of the system remains conserve, remains conserved. तीसरी बात, total energy remains conserve, total energy remains of the system remains conserve. तो Elastic Collision में वैसे दो ही चीजें आएंगी, काइनेटिक एनर्जी ही उसमें होती है, लेकिन kinetic energy remains conserve, total energy remains conserve and linear momentum remains conserve. तो इन Elastic Collision में ये तीन चीजें कंजर्व रहती हैं। कंजर्व का मतलब क्या हुआ कि टकराने के पहले और टकराने के बाद टोटल जो वैल्यू होती है वो सेम होती है, ठीक है। अच्छा, दूसरा होता है इन Elastic Collision. जरा इस प्रकार के collision को समझिएगा। जैसे आपने कोई बॉल थोड़ी हाइट से फेंकी, मान लिया आपने यहां से एक बॉल फेंकी और बॉल यहां पे आकर के यहां पर जमीन से टकरा गई, किसी वेलोसिटी से टकरा गई, मतलब वी वेलोसिटी से टकराई, तो अगर ये रिबाउंड होती है उसी वेलोसिटी से, वी वेलोसिटी से ही, तो अल्टीमेटली वो उसी हाइट तक जाएगी। तो अगर उसी हाइट तक गई तो इस प्रकार का collision elastic collision होता है, ठीक है। यानी जितना मोमेंटम था उतना मोमेंटम उसको रीगेन हो गया, उसको मिल गया वापस, ठीक है। अच्छा, दूसरा होता है इन Elastic Collision. तो दूसरा हो गया इन Elastic Collision, नंबर टू इसी में डाल देंगे और नाम देंगे इन Elastic Collision. इनइलास्टिक में क्या होता है कि बॉडी मान लिया ये तो इलास्टिक हो गया, ये इलास्टिक के बारे में बात कर रहे हैं। मान लिया कोई बॉल हमने ऊपर से फेंकी और ये यहाँ पर ग्राउंड से आके टकराई, मान लिया वी वेलोसिटी से, और ये वापस मान लिया वी डैश वेलोसिटी से जा रही है और यहाँ तक आके रुक गई, इसके आगे वो नहीं जा पा रही है। यानी कि अगर मान ले कि भाई बीस ट्वेंटी मीटर से गिरी थी और इसकी वेलोसिटी यहाँ ट्वेंटी थी मान लेते हैं, तो फिफ्टीन मीटर से वो रिबाउंड हुई और फिफ्टीन मीटर तक ऊपर गई, तो ये आपका इन Elastic Collision है, ठीक है। इसमें कहीं ना कहीं एनर्जी उसकी लॉस हो गई। तो इसमें क्या होता है, linear momentum remains conserved, linear momentum conserve रहता है, लेकिन kinetic energy of the system का कंजर्वेशन नहीं होता है। यानी kinetic energy नहीं, मोमेंटम में तो वेलोसिटी ट्रांसफर हो जानी है, हमारी वेलोसिटी उनको मिल गई, उनकी वेलोसिटी हमको मिल गई, ठीक है। अभी मैथमेटिकली उसको प्रूफ किया जाएगा, अभी मैथमेटिकली उसको बताया जाएगा कैसे कंजर्व होगा। और टोटल एनर्जी इसकी कंजर्व रहती है, टोटल एनर्जी इसकी कंजर्व रहती है, ठीक है। ये आपका इन elastic collision है। तो हम बात करने जा रहे हैं पहले elastic collision की। एक और collision होता है, उसके बारे में रास्ते में बात करेंगे। तो सबसे लिखिए आप elastic collision. देखिए Elastic collision में क्या होता है कि हमने माना सपोज ये दो बॉडीज हैं, ये m1 इसका मास है और ये दूसरी बॉडी है m2, इसका मास m2 है, और ये u1 velocity से चल रही है, एक दूसरे की तरफ जा रही है, ये u2 velocity चल रही है, यानी ये बिफोर collision ये हो रहा है, बिफोर collision ये सिस्टम ऐसे चल रहे हैं। अब ये तो सिंपल सी बात है, अगर collision होना है तो u1 की वेलोसिटी u2 से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी collision होगा। इसके बाद क्या हुआ, र-, आगे बढ़े और ये दोनों कोलाइड हो गए, ऐसे टकरा गए, यानी ये m1 मास का था, ये m2 मास का था, ये ड्यूरिंग collision है, ड्यूरिंग collision है। अब इसके बाद collision चूंकि इलास्टिक हो रहा है, ये एक दूसरे पर एक रिस्टोरिंग फोर्स लगा के धक्का मारेंगे अपनी पुरानी पोजीशन। भाई देखिए बॉल जब टकराई होगी, मान लीजिए बॉल जब टकराई तो थोड़ी दबी होगी, ऐसे हल्का सा उसका प्रेस हुआ होगा, तो वो चूंकि इलास्टिक बॉडी है, Elastic Collision है, तो उसके अंदर से एक रिस्टोरिंग फोर्स लगा होगा और फिर वो दूर हटने की कोशिश कर रही होगी। तो बाद में दोनों अलग-अलग हो गए और ये पहली वाली we one velocity चल रही है और दूसरी वाली ने we to velocity ले ली। ये हो गया आपका आफ्टर collision, आफ्टर collision. तो ये तो वर्किंग हुई, कैसे वो एक्शन में आए, कैसे कोलाइड हुए, कैसे अलग हुए, ठीक है। ये एम वन मास की थी, ये एम टू मास की थी। अच्छा, तो हमने जैसा कहा कि collision में उसकी लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहता है और काइनेटिक एनर्जी कंजर्व रहती है। पोटेंशियल की हम बात नहीं कर रहे हैं, हाइट की बात हम कर नहीं रहे हैं, ठीक है। तो आप लिखेंगे by law of conservation of momentum. ये डायग्राम समझ में आ गया ना? इसको हम रब करेंगे because it is taking place, इसको रब करेंगे, इसको बना लीजिएगा लग-, हल्का सा, ठीक है। देखिए by law of conservation of linear momentum, law of conservation of linear momentum, देखिए M one U one plus M two U two, ये हो गया linear momentum of the system before collision, और is equal to M one V one plus M two V two, it is after collision. ठीक है, अभी ज़रा एक लाइन यहाँ छोड़ेंगे, कुछ कैलकुलेशन करना है इसलिए अभी क्वेश्चन वन हम नहीं डाल रहे हैं जानबूझ करके, इसको यहाँ छोड़ रहे हैं। ठीक है, और by law of conservation of, of, uh, kinetic energy, तो half M one U one square plus half M two U two square is equal to half M one V one square plus half M two V two square. Half half हो गया साफ, तो हाफ को साफ कर दो तो आएगा M one U one square plus M two U two square is equal to M one V one square plus M two V two square. जरा समझिएगा, अभी क्वेश्चन टू भी हम नहीं डाल रहे हैं। देखिए यहाँ पर कितनी चीज़ें अननोन हैं जिन्हें निकालनी है हमको। क्या अननोन है भैया? सब कुछ अननोन है तो नोन क्या है भाई? आफ्टर collision वेलोसिटी तो निकालनी है आपको। Collision के पहले तो हमने आपको कहा होगा ना कि वेलोसिटी इतनी है, तभी तो आपने जाना collision हो रहा है। तो जितनी अननोन क्वांटिटी होंगी उतनी इक्वेशंस होनी चाहिए। यहाँ दो अननोन क्वांटिटीज हैं, आफ्टर collision वेलोसिटी we one और वी टू, यही आपको निकालनी है। ठीक है, तो यानी कि आपको वी वन वी टू निकालना है। तो यहाँ पर आप पहले तो आप एम वन एम टू को हटाओ, तो देखो ध्यान से, इसमें अगर एम वन को इधर ट्रांसफर कर लाएं, एम वन कॉमन ले लें, तो यहाँ U one minus V one हो जाएगा, और यहाँ पर equal to M two common ले लें और एम टू वाला टर्म उधर कर दें तो V two minus U two हो जाएगा। ये पहला इक्वेशन हमने डाल दिया। ठीक है, हमने जानबूझ के वो गैप छोड़ा था कैलकुलेशन करने के लिए। यहाँ पर भी हम यही कर रहे हैं, एम वन वाले टर्म को इधर ले आए, एम वन कॉमन लिया तो आया U one square minus V one square is equal to, यहाँ से एम टू कॉमन लिया तो आया V two square minus V one U two square. ये इक्वेशन टू आ गया। अगर मैं इक्वेशन वन और टू को डिवाइड कर देता तो एम वन से एम वन कैंसिल हो जाएगा और एम टू से एम टू कैंसिल हो जाएगा। तो आप कहेंगे डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू। जरा देखिए कैसे डिवाइडिंग, तो हम पहले स्क्वायर का टर्म लिख रहे हैं, तो एम वन ये हो गया, ये हो गया U one square minus V one square upon M one, ये हो गया आपका U one minus V one is equal to, यहाँ हो गया M two V two square minus U two square upon, यहाँ हो गया एम टू, ये हो गया V two minus U two. देखिए यहाँ से M one M one cancel हो गया, यहाँ से M two M two cancel हो गया। अगर थोड़ा सा ध्यान से देखें आप तो इसको फैक्टर, इसको फैक्टराइज कर सकते हैं और ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर हो जाएगा U one minus U, U one minus V one plus V one is equal to V two plus U two, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर U one minus U two is equal to V two minus V one आ गया, ठीक है। पहले इसको लिखिए फिर देखिए क्या दिया हुआ है। इसको फिलहाल इक्वेशन नंबर डाल दीजिए थ्री। जरा देखिए ध्यान से, टकराने के पहले पहली बॉल you one velocity चल रही थी और दूसरी you to velocity चल रही थी, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ what is the relative velocity, their relative velocity, तो आप लिखेंगे velocity of first minus velocity of second, दोनों का डिफरेंस करेंगे ना, दोनों का डायरेक्शन सेम है, ठीक है। इसको कहेंगे रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। दोनों जिस रिलेटिव वेलोसिटी से एक दूसरे की ओर, एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, नहीं कह सकते हैं। तो ये कहेंगे हम, ये क्या है, यानी ये आपका आ गया relative velocity of approach, velocity of approach, और ये है relative velocity of separation, relative velocity of separation, relative velocity of separation. समझ में आ गई बात? तो एक तो ये प्रूफ हो गया। एक चीज और आप जान लें यहां पर, ये पहले नोट करिए फिर हम बात करें। अब आपको चाहिए क्या? आपको चाहिए velocity after collision, V one V two चाहिए। तो देखो इक्वेशन वन से मैं अगर वी वन की वैल्यू निकाल लूं वी टू के टर्म में, या वी टू निकालूं, कोई एक वैल्यू निकाल लेता हूं, तो ये वी वन उठा के यहां रख दें तो पूरा सिस्टम वी टू में आ जाएगा। तो अगर हम बाई इक्वेशन थ्री यहां से मैं निकालता हूं we to की वैल्यू। तो we to की वैल्यू क्या आएगी, we one इधर आ जाएगा तो आएगा v one plus u one minus u two. जरा वी और यू में फर्क रखिएगा। हमने we to की वैल्यू निकाली क्या, v one plus u one minus u two. ये we to उठाए और इक्वेशन नंबर 2 में तो ना ही रखें, कोई स्क्वायर है हालत खराब कर देगा, 1 में रख दें। Putting this value in equation number 1, ये रब कर रहे हैं, putting v2 in equation 1, यही रखें 1, ये पहली वाली तो 1 है, कहीं रख दो उठा करके, ऊपर रख रहे हैं हम। देखो m one u one plus m two u two is equal to m one v one plus m two v two. V two क्या है, v one plus u one minus u two. अब हम ब्रैकेट खोलेंगे और we one वाले टर्म एक तरफ कर देंगे क्योंकि हमको we one निकालना है। तो ये आपका हो जाएगा m one u one plus, जरा देखे रहिए कहीं गलती होने के चांसेस हो जाते हैं। देखो जरा, जब हम m one v one plus m two v one एक साथ करके we one common लेंगे तो आएगा m one plus m two कह सकते हैं, और plus m two v m two u one minus m two u two. चूंकि we one निकालना है तो इस पूरे टर्म को इधर ट्रांसफर करके ले आओ। तो इधर देखो दा-, दे-, देख, ध्यान से हम इधर ट्रांसफर करके लाते हैं पहले m one u one plus m two u two minus m two u one plus m two u two is equal to m one plus m two into v one. देखिए यहां से हमने क्या किया, you one common ले लिया यहां से, तो ये बचा क्या, m one minus m two, और यहां से हमने 2 टाइम्स लिखा है two m two u two, है ना, और m one plus m two अपान में ले आए m one plus m two, m one plus m two is equal to v one. तो this is the velocity after impact, this is velocity of first ball. अच्छा, इसको कहीं लिख देते हैं क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी हमको, ये हम रब कर रहे हैं।
ये कहीं लिख देते हैं, हमारे पास लिखी होगी कहीं, उसी का इस्तेमाल कर लेंगे ना। We one क्या निकला है, M one minus M two upon M one plus M two into U one plus two M two upon M one plus M two into U two, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, नहीं वो जो कहा वही कहा गलत होगा लेकिन लिखा सही है, ठीक है। वो कहने में पकड़ नहीं है ना, नहीं रिकॉर्डिंग भी है, पकड़ लोगे। <laughs> ठीक है। अब हमने क्या गायब किया है, you we to गायब किया है। अब we one की वैल्यू निकल आई है, अब we to निकालो। By equation one, equation three, equation three क्या थी, दोबारा लिखिए, तो यहाँ तो रब हो गई है। यहाँ से we one निकालो, we one क्या निकलेगा, we to minus, यहाँ से we one निकालो, we one क्या निकलेगा, we one निकलेगा V two minus U one, V two minus U one plus U two, ये निकलेगा ना, पक्का सही है। और ये वैल्यू उठाइए और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए, ठीक है। तो हमको चूंकि आफ्टर collision वेलोसिटी निकालनी है, putting the value of V1 in equation 1, चलिए मैं दोनों 1 ही है, उसका फॉर्मेट केवल चेंज किया है हमने। क्यों ऐसा रखा भाई, क्योंकि आप we to निकालने जा रहे हैं तो we one को गायब करना है, तो ये आ जाएगा M one U one plus M two U two is equal to M one. V one क्या है, we one है आपका V two minus U one plus U two plus M two V two, bracket खोल दीजिए, तो आएगा M one U one plus M two U two is equal to M one V two minus M one U one plus M one U two plus M two V two. V two को नहीं छेड़ेंगे, इसको इधर ले आइए सबको। तो देखो यार, डायरेक्ट कर रहा हूँ, एम वन you one के पास एम वन you one आ गया, तो ये आ गया two M one U one, ठीक है। और M, M two U two के पास एम वन यू टू आ गया और हमने यहाँ से you to common ले लिया तो M two minus M one into U two, ये तो आएगा is equal to M one plus M two into V two. तो यहाँ से जो वी टू की वैल्यू निकलेगी वो आएगी M two minus M one into U two upon M one plus M two plus two M one upon M one plus M two into U one. तो this is the velocity of second particle, second body after collision. देखिए पहले तो नोट कर लें हमने क्या लिखा है। हमने आफ्टर इम्पैक्ट जो वी वन लिखा है वो लिखा है M one minus M two, M one minus M two upon M one plus M two into U one plus two M two upon M one plus M two into U two. ये इक्वेशन नंबर कौन सा पड़ा था? <clears throat> फोर। ये वन क्यों पड़ेगा, वन टू थ्री हो चुके थे। हाँ। और बाद में वी टू जो निकला है, <clears throat> वी टू यानी दूसरी बॉडी जो बॉडी है वो आएगा आपका M two minus M one, M two minus M one upon M one plus M two into U two. हल्का सा रिप्लेस करना है बस आपको, two M one upon M one plus M two into U one. ये दूसरी <clears throat> अगली इक्वेशन बनी है। अब लिखिए स्पेशल केसेस। <clears throat> स्पेशल केसेस जरा देखिए ध्यान से। अगर हम मान लें, पहला केस मान लें कि if M one is equal to M two is equal to M, मान लिया कि हमने एम वन एम टू दोनों सेम मास के लिए, तब क्या होगा जरा देखिए बाई इक्वेशन फोर देखते हैं। देखो अगर M one M two same mass के लिखोगे तो ये चीज तो जीरो हो गई, तो V one is equal to क्या होगा, two M upon M plus M, नहीं एम ही लिखोगे ना सबको, तो यहाँ पर two M upon two M into U two, तो क्या आ गया V one is equal to U two. और बाई इक्वेशन फाइव ये तो जीरो हो गया और ये आपका टू एम नीचे आएगा, ऊपर टू एम आएगा, कट जाएगा, तो V two is equal to U one. क्या आपने देखा कि अगर दो बॉडीज सेम मास के हैं और आपस में टकराते हैं जाकर के, तो अपनी वेलोसिटी को इंटरचेंज कर देते हैं, अपनी वेलोसिटी उसको दे देते हैं, उसकी वेलोसिटी उसको मिल जाती है। यही तो आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है?
ठीक है, तो ये कंसेप्ट समझ में आ गया। आपने देखा होगा पिक्चरों में जो दो, दो हीरो लड़ते हैं तो ऐसे लड़ेंगे और दूर जाके ऐसे गिर जाते हैं, मतलब कोई किसी जीतता नहीं है, बड़ी तेज फिर दौड़ेंगे, खड़ाक से ऐसे लड़ेंगे, फिर ऐसे दूर जाके गिर जाएँगे, दो तीन मिनट बाद उठेंगे। तो लिखिए जरा स्टेटमेंट यहाँ पर। हाँ, ये वन डायमेंशनल collision हो रहा है, वन डायमेंशनल elastic collision. मतलब देखिए वन डायमेंशनल का मतलब होता है कि दोनों बॉडी ऐसे सेंटर टू सेंटर टकराई हैं, कट नहीं लगी है। अगर किनारे टकरा जाएँगी तो कट लग जाएगी, नहीं समझे? मतलब दो जैसे आप गोटी होती है ना उसकी कैरम की, दोनों सेंटर टू सेंटर टकरा रही हैं ऐसे, अगर हल्का सा किनारे कट लग जाएगा, मतलब ये जो टक्कर हो रही है, ध्यान, ध्यान से समझिएगा, ये कंपटीशन में थोड़ा टेक्निकल होता है। इसका जो सेंटर है, ठीक है, और इसका जो सेंटर है बिल्कुल सेम लाइन पे है, और टक्कर ऐसे हो रही है, ये वन डायमेंशनल collision है, ठीक है। अगर ये सेंटर थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा तो फिर टकराने के बाद गो-, गोटियाँ ऐसे चली जाएँगी, दूर चली जाएँगी, ठीक है। तो वो बाद में हम बात करेंगे। तो आपने क्या देखा कि वन डायमेंशनल elastic collision में अगर सेम मास की दो बॉडी टकराती हैं तो उनके मासेस एक दूसरे से जो है रिवर्स हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई बहुत ते-, हाँ, बहुत तेज़ी से कोई चीज़ दौड़ के आ रही है, हम उसको रोकना चाहते हैं तो हम उसी मास की चीज़ को उसके सामने लगा देंगे, तो जैसे वो इसको हिट करेगी तो ये वाली मोशन में आ जाएगी और ये वाली रुक जाएगी, क्योंकि इलास्टिक का कॉन्सेप्ट हम जानते हैं, ये साइंस में यूज़ हम कर सकते हैं। हम जानते हैं कि अगर सेम मास की बॉडी सामने रख देंगे तो उनकी वेलोसिटी चेंज हो जाएँगी। तो लिखिए इसमें आगे statement, in one dimensional elastic collision, in one dimensional elastic collision of two bodies of equal masses, in one dimensional elastic collision of two bodies of equal masses, the bodies exchange their velocities after the collision. The bodies exchange their velocities after collision. ये तो पहला केस हो गया। दूसरा केस कह रहे हैं कि अगर बी जो है इनिशियली एट रेस्ट है, दूसरा केस है if B is initially rest, इनिशियली एट रेस्ट, मतलब जो यू टू है वो जीरो है, मतलब पहली वाली जो बॉल टकरा रही है आगे वाली बॉल से, वो आगे वाली जो बॉडी है वो रेस्ट में है। तो वी वन क्या हो जाएगा, you to rest में है तो यू टू वाला पोर्शन तो हट गया, तो वी वन क्या हो गया, M one minus M two upon M one plus M two into U one, और वी टू क्या हो जाएगा, two M one upon M one plus M two. ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया, ये क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया। अब यहां पर तीन केसेस यहां पर आ रहे हैं। भाई जो बॉडी रेस्ट में है उसकी सेहत कैसी है ये देखनी पड़ेगी ना। तो लिखिए here three cases arises, here three cases arises. ये हम रब कर रहे हैं ऊपर वाला क्योंकि इसकी जरूरत अब नहीं है। हियर थ्री केसेस अराइजेस, तीन केसेस यहां पर अराइज हो रहे हैं। देखिए पहला केस ये है कि अगर दोनों बॉडी इक्वल मास की थी, पहला केस ये है कि दोनों बॉडी इक्वल मास की है, इज इक्वल टू एम। अभी हम पढ़ चुके हैं अगर दोनों बॉडी इक्वल मास की है तो उनकी वेलोसिटी एक्सचेंज हो जाएंगी, यानी पहली जो बॉडी की वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी से वो चल रही है वो सेकंड को मिल जाएगी और सेकंड की वेलोसिटी फर्स्ट को मिल जाएगी, और सेकंड की वेलोसिटी है कैसी, जीरो, तो फर्स्ट की कितनी हो जाएगी, जीरो। रख के देख लो, वी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, और वी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, यू वन. है यहाँ एक minute, two M one U one भी तो है, एक मिनट कहीं लिखा नहीं क्या, हाँ यू वन है, यहाँ यू वन भी तो है, U one, U two zero हो गया था ना। तो ये ती-, ये पहला केस यहाँ पर पॉसिबल है कि सेकेंड बॉडी पहली बॉडी के सेम मास की है। जैसे हमने कहा ना कि बहुत तेज़ी से कोई ट्रेन का जो है डिब्बा डिरेल्ड हो गया, बहुत तेज़ी से दौड़ता चला जा रहा है और रुक नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसी मास के एक डिब्बे को, बॉडी को उसके सामने रख, खड़े, खड़ा कर देंगे जा करके। तो क्या होगा, वो जब टक्कर मारेगा तो ये रेस्ट में आ जाएगा, अगला चल देगा, अगला फिर रोकने का और कोई कार्यक्रम बनाएंगे, वो अलग की बात है। सेकंड लिखिए, हमें उससे मतलब नहीं है अंदर वो लोगों को क्या होता है, हमको उसको, उस डिब्बे को रोकना है, ठीक है। सेकंड केस ये कह रहे हैं कि मान लिया जो सेकंड बॉडी रेस्ट में है that is much heavier, यानी कि M two is greater and greater than M one. M two heavier है, एम टू बोले तो ट्रक, एम वन बोले तो साइकिल। साइकिल वाला गया और बड़ी तेजी से स्टाइल में ट्रक को ठोक दिया, ट्रक खड़ा हुआ था। तो एम टू जब हैवियर है तो एम वन को नेग्लेक्ट कर दो, नहीं समझे? तो यहाँ से वी वन की वैल्यू क्या निकलेगी, जरा एम, एम वन को नेग्लेक्ट करो तो वी माइनस यू वन, देखो ध्यान से प्रैक्टिकली समझिएगा। और वी टू क्या होगा, zero, zero. M one neglect किया ना आपने, एम वन को जीरो कर दिया आपने, तो ये जीरो हो गया। यानी कि वी टू क्या था, वी टू रेस्ट में था, दूसरी बॉडी क्या की वेलोसिटी है ना, और दूसरी वेलोसिटी रेस्ट में थी, दूसरी बॉडी कैसी थी, रेस्ट में थी और बड़ी हैवी थी, और ये साइकिल से आके हिट कर दिए, तो दूसरे में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, और ये उसी रास्ते वापस लौटा है, उसी वेलोसिटी से, जिस वेलोसिटी टकराए थे उसी रास्ते खुद रिवर्स हो गए। ठीक है, तो ये आपका एक कंसेप्ट है। थर्ड केस लिखिए कि एम टू इज उल्टा हो गया। थर्ड केस है कि अगर मान लिया दूसरी बॉडी जो टकरा रही है वो रेस्ट में है, मतलब बहुत हैवी है, मतलब M one is much greater than M two. अब देखो रेस्ट में कौन है, साइकिल, और आ कौन रहा है, ट्रक, और साइकिल वाला खड़ा है कि आ, आ बेटा आजा, आ रहा है, देखो क्या करता है। तो अब मैं एम टू को जीरो करूँगा तो वी वन क्या हो जाएगा, एम, एम, एम टू छोटा है ना, तो वी वन क्या हो जाएगा, यू वन. मतलब, मतलब जिस वेलोसिटी से चल रहे हैं ट्रक वो चलता रहेगा ना, और वी टू क्या हो जाएगा, एम टू को जीरो करो तो टू यू वन, यानी ट्रक सौ की रफ्तार पचास कम कर दो, नहीं ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। ट्रक पचास की रफ्तार से आ रहा था और सामने साइकिल वाला खड़ा था, बोले आ जाओ मैं नहीं हटता हूँ, देखते क्या कर लेते हो। तो ट्रक तो उसी रफ्तार चलता चला जाएगा, लेकिन साइकिल वाले की रफ्तार डबल कर देगा। ठीक है, तो समझ में आ गई, लॉजिक समझ में आ गया। तो ये आपका Elastic Collision की बात समझ में आई। अच्छा हाँ बताइए। हम्म, हम्म। शर्त यह है कि और कोई फोर्स वहाँ एक्ट ना कर रहा हो। भाई ठीक है, आप, आपने ट्रक से हिट किया किसी टेंपो को, टेंपो हिट करेगा छोटा साइकिल को, साइकिल हिट करेगा पैदल वाले को, यही तो तुम कह रहे हो ना। ठीक है, लेकिन अब दिक्कत ऐसा प्रैक्टिकली होता नहीं, क्योंकि और जो तो फ्रिक्शन है और गाड़ी का जो दिक्कत है वो जो है वो रोक देता है उसको ना। हाँ, नहीं तो ये सेकंड वेलोसिटी से साइकिल वाला टकराया था और साइकिल वाला जाके पैदल वाले को टकरा गया, तो पैदल वाला साइकिल वाले से डबल स्पीड चला जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि बीच में कोई एनर्जी का लॉस ना हो। वो फ्रिक्शन का है और एयर फ्रिक्शन का है, कई लॉसेज होंगे जो प्रैक्टिकली ये वैक्यूम में पॉसिबल हो सकता है कि कोई अदर फोर्स वहाँ एक्ट ना कर रहा हो। हाँ देखिए देखिए देखिए, ये कॉन्सेप्ट वहीं यूज किया जाता है। देखिए ध्यान से, होता क्या है कि न्यूट्रॉन हमें एक्चुअली में न्यूक्लियर, न्यूक्लियस को तोड़ने के लिए क्या चाहिए, एक हैवी पार्टिकल जो उसके अंदर एंट्री कर जाए लेकिन चार्ज ना हो। न्यूट्रॉन को एंट्री कराते हैं हम, ठीक है। तो न्यूट्रॉन को अगर बड़ी स्पीड से एंट्री कराएँ हम, बहुत स्पीड से, तो ये न्यूक्लियस है, ठीक है, और न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन बहुत सारे भरे होते हैं। तो जब बहुत स्पीड से कोई न्यूट्रॉन यहाँ जाएगा बहुत स्पीड से, तो जैसे अंदर एंट्री करेगा, चूंकि ये तो न्यूट्रल है लेकिन मास ठीक ठाक इसका है, तो ये क्या करेगा, सबको हटाता जाएगा, थोड़ा सा स्प्रिंग एक्शन करेगा और हटा करके शूट आउट करता हुआ बाहर निकल जाएगा। तो ये वाला जो न्यूट्रॉन है ये हमको किसी काम का नहीं है, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर तो चला जाता है लेकिन न्यूक्लियस को शूट करता हुआ वो बाहर निकल जाता है। और न्यूक्लियस को जैसे बाहर निकलेगा, न्यूक्लियस के जो अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन थे जो हटे थे थोड़ा सा न्यूट-, इस न्यूट्रॉन को, इस न्यूट्रॉन को जाने के लिए, वो फिर अपनी जगह पे आ जाते हैं। तो हम चाहते हैं कि ये जाए तो अंदर, लेकिन कम स्पीड से जाए और न्यूक्लियस में जाके रुक जाए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको किसी इसी के मास के पार्टिकल से टकरवा देते हैं। कैसे? हम इसी के मास के पार्टिकल को, हमने क्या कहा कि मास वेलोसिटी एक्सचेंज हो जाती है। अब इसकी स्पीड मान लिया 50 है, ठीक है, और हमको 20 रफ्तार चाहिए, तो हम क्या करेंगे, सामने एक न्यूट्रॉन इसके सामने लाएंगे 20 की रफ्तार से, और ये जैसे 20 की रफ्तार से जाएगा वैसे इसकी रफ्तार क्या हो जाएगी, 20, और इसकी 50।
ये तो होता है नियम। तो ये तो ये ये तो उधर चला जाएगा, इसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो इधर की ओर आ रहा था उसकी ज़रूरत थी ना हमें। तो हमने क्या किया, इसी के समान एक वेलासिटी वाले मास, कम वेलासिटी वाले पार्टिकल से टकरवा दिया, तो इसकी वेलासिटी घट गई और ये न्यूक्लियस के अंदर चला गया। उसने कहा हटो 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 हटो, वो हट गए और यहीं खड़े हो गए यहाँ पर ऐसे। तो बगल वाला कहता अरे भैया तो आगे खिसको, आगे तो जगह नहीं है, कैसे खिसके। अब वहीं खड़े होकर के चकड़ मकड़ कर रहा है, तो न्यूक्लियस में जगह तो थी नहीं। अब ये वहीं खड़े हो गए तो न्यूक्लियस फूलने लगा और न्यूक्लियस फूलते फूलते टूट गया। तो हम इस काम में, तो इस काम में हमारा हैवी हाइड्रोजन बड़ा काम करता है। तो होता क्या है, यूरेनियम जब ब्लास्ट होता है ना, तो यूरेनियम से बहुत, भाई देखिए यूरेनियम को ब्लास्ट कराना है तो <clears throat> हमने एक दो न्यूट्रॉन तो टकरवा दिए इसमें, अब अंदर तीन न्यूट्रॉन अपने आप बनेंगे, ये इंटर में आपको पढ़ाया जाएगा। अब वो तीन न्यूट्रॉन बड़े स्पीड के होंगे, बहुत स्पीड उनकी होगी, और वो स्पीड वाले जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो और जो यूरेनियम के एटम्स हैं, न्यूक्लियस हैं, उनको शूट आउट करके निकल जाएंगे, तोड़ेंगे नहीं। तो हम क्या करेंगे, रास्ते में हम ड्यूट्रियम रख देंगे, जिसको हैवी हैवी वाटर कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, ड्यूट, हाँ जो भी कहते हैं वहाँ केमिस्ट्री में जो भी कहते हैं उसको रख देते हैं, या हाँ अब जो भी कहते हैं हम, जो कि केमिस्ट्री थोड़ा सा हम केमिस्ट्री से दूर रहते हैं, जो भी कहते हैं, तो वो उसको मान लिया भाई नहीं आपको तो दूर नहीं रहना पड़ेगा क्योंकि आप तो जिस लेवल में है वहाँ तो तैयारी करनी पड़ेगी आपको। अब देखिए इसकी रफ्तार जो यूरेनियम से न्यूट्रॉन निकला इसकी रफ्तार तो एक हज़ार है, और एक हज़ार से वो दूसरे यूरेनियम के न्यूक्लियस में जाएगा तो बाहर निकल जाएगा और तोड़ेगा नहीं। तो हम रास्ते में क्या करेंगे, हैवी हाइड्रोजन रख देंगे जो बीस की रफ्तार से चल रहा है। तो जैसे ये उसे टकराएगा, चूँकि इसका मास इक्वल होगा, तो क्या करेगा ये अपनी बीस की रफ्तार वो इस न्यूट्रॉन को दे देगा, और ये न्यूट्रॉन अब स्पीड इसकी कम हो गई, ठीक है। इसको थर्मली जनरेटेड न्यूट्रॉन कहते हैं, इसके बारे में बड़े क्लास पढ़ाया जाएगा। आ रही है अब, अब आ, अब आ रही है थर्मली जनरेटेड, ठीक है। तो ये बड़े अब इंटर पढ़ाएंगे, अभी कुछ मतलब नहीं है। कुल मिलाकर के हम उसकी स्पीड को कम कर सकते हैं, और कम करके न्यूक्लियस के अंदर हम ले गए और न्यूक्लियस में जाके वो रुक गया, क्योंकि न्यूक्लियस को पार नहीं कर पा रहा वो ना, और न्यूक्लियस में जगह थी नहीं है, तीन लोगों की सवारी बैठने की जगह थी, चार लोग पहले से थे, वहाँ पाँचवें जाके बैठ गए, तो न्यूक्लियस फूलने लगा और फूल की ओर न्यूक्लियस टूट गया। तो हम इसी collision का कॉन्सेप्ट यूज़ करके हम वहाँ पर न्यूट्रॉन की वेलोसिटी को जो है फिट करते हैं, अपने हिसाब से वैल्यू निकालते हैं। तो ये तो आपका हो गया Elastic Collision, ठीक है।